हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel lovely fashion boutique में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डबल कटोरी ब्लाउज़ की कटिंग सीखेंगे, तो आप ध्यान से देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा छत्तीस साइज़ का ब्लाउज़ है। तो हम क्या करेंगे, इसको कपड़े को ऐसे डबल कर लेंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से, इसको इस तरीके से डबल करके ये ऐसे बिछा देंगे। उसके बाद आपको एक निशान यहाँ शोल्डर पे लगाना है, उसके हुक पट्टी के लिए एक निशान यहाँ लगाना है इस तरीके से। उसके बाद हमारी ब्लाउज़ की लेंथ है चौदह इंच की, तो हम यहाँ से साढ़े पंद्रह इंच पे निशान लगा देंगे, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद ये निशान सीधा कर देंगे। उसके बाद हमारा जो शोल्डर हम इसका काटेंगे वो नेक के अकॉर्डिंग काटेंगे। इसका बैक का नेक है साढ़े नौ इंच का, ठीक है। तो हम यहाँ से साढ़े पाँच इंच का शोल्डर काटेंगे। उसके बाद ये हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे आर्मोल का, ठीक है। तो हम छः इंच पर निशान लगाएंगे। साढ़े पाँच इंच का हमने शोल्डर लिया है और ये आर्मोल छः इंच पर निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद ये स्केल की मदद से सीधा कर देंगे। उसके बाद ये हमारी चेस्ट छत्तीस इंच की है, तो नौ चौक छत्तीस, ये जो हमने निशान लगाया था ये निशान से नौ इंच पर निशान लगा देंगे एक चेस्ट का। उसके बाद इसकी वेस्ट है थर्टी टू, बत्तीस इंच की, तो हम यहाँ से आठ चौक बत्तीस, आठ इंच पर निशान लगा के और एक इंच प्लेट का निशान लगा देंगे, तो ये नौ इंच पर निशान लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद ये स्केल की मदद से सीधा कर देंगे। उसके बाद ये आर्मोल का निशान लगा दीजिए सीधा, ठीक है। उसके बाद ये एक इंच की गोलाई कर दीजिए आर्मोल की, ये इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद हम नेक का निशान लगाएंगे। नेक का ने, नेक जो है फ्रंट का वो साढ़े छः इंच का है, तो हम यहाँ से इसकी विड्थ ढाई इंच ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद ये यहाँ से साढ़े छः इंच का ले लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा मार्कर लग चुका है। अब हम इसकी गोलाई कर देंगे नेक की इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी कटोरी का निशान लगाएंगे, ध्यान से देखना, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमने नेक का निशान लगाया है, एक इंच का निशान यहाँ से लगा देंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद ये हमने नौ इंच का निशान लगाया था, तो ये साइज़ पे से तीन इंच का निशान लगाएंगे, इसका तिहाई हिस्सा ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से ये छः इंच का हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद ये आर्मोल पे से ये ढाई इंच का निशान लगा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद ये इसकी कटोरी की गोलाई कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसका बेल्ट का निशान लगाएंगे। तो आपको यहाँ से एक तीन इंच पर निशान लगाना है, उसके बाद यहाँ से दो इंच पर निशान लगाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ से इसकी गोलाई कर दीजिए। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ से इसका सेंटर लेके, तो ये हमारा नौ इंच का था, यहाँ से साढ़े चार इंच लेके ये इसके बीच में से हल्की सी आपको गोलाई और करना है, तकरीबन दो सूत की, ये इस तरीके से, ठीक है। अब हम इसको कट कर देंगे। ये देखिए इसमें मार्जिन आपको डेढ़ इंच का देना है। ये साइज़ कम बढ़ती करने के लिए मार्जिन देना ज़रूरी होता है। अब इसकी कटोरी कट कर दीजिए।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा फ्रंट कट चुका है, ठीक है। अब हम इसकी बैक काटेंगे, निशान यहाँ से लगा के। तो हमारी चौदह इंच की लेंथ थी, तो हम यहाँ से कंधी पे से साढ़े चौदह इंच का निशान लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद इसमें डेढ़ इंच का मार्जिन दे देंगे, ठीक है। ये इस तरीके से। ये हमने साढ़े पाँच इंच का शोल्डर काटा था, साढ़े पाँच इंच दो सूत, ठीक है। तो हम यहाँ से ये निशान लगा देंगे एक। उसके बाद ये थर्टी टू बत्तीस इंच की वेस्ट थी, तो सोलह इंच का निशान लगा के एक इंच डॉट्स का लगा देंगे। उसके बाद ये मार्का कंप्लीट कर लेंगे यहाँ से। ये देखिए फ्रेंड्स, चेस्ट इसकी छत्तीस इंच की थी, तो हम यहाँ से नौ इंच का निशान लगा देंगे। उसके बाद ये स्केल की मदद से मार्का कंप्लीट कर लेंगे। फिर ये डेढ़ इंच का इसमें मार्जिन दे देंगे इस तरीके से। उसके बाद ये आर्मोल का सीधा निशान लगा देंगे। आपको डॉट्स साढ़े चार चार इंच का निशान लगाना है, ठीक है। तो हम यहाँ से साढ़े चार इंच का निशान लगा के साढ़े चार इंच ऊपर को निशान लगा देंगे डॉट्स का। उसके बाद ये स्केल की मदद से सीधा कर देंगे। अब आपको हाफ इंच इधर से लेना है, डॉट्स का निशान हाफ इंच इधर से लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बैक का निशान लग चुका है। अब आपको क्या करना है, ये इस तरीके से बिछा के इसको आपको दो सूत आगे को निकालना है, ठीक है। वो इसलिए क्योंकि हमने हुक पट्टी के लिए मार्जिन दिया था इसमें फ्रंट में, ठीक है। तो हम यहाँ से इसको इस तरीके से बिछा के फ्रेंड्स हमने इसकी एक इंच की गोलाई दी थी, ठीक है। आपको बैक की इसमें डेढ़ इंच की गोलाई देना है, ये क्रॉस निशान लगा के डेढ़ इंच की गोलाई देना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी बैक भी कट चुकी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसका नेक काटेंगे। तो ये फ्रंट उठाकर इस तरीके से इसको ये निशान लगाकर, तो हमारा बैक का नेक कितना था, साढ़े नौ इंच का। तो हम यहाँ से क्रॉस निशान लगा देंगे साढ़े नौ इंच पर। ये हमने ऊपर से विड्थ इसकी ढाई इंच की ली थी और यहाँ से आपको तीन इंच की लेना है। उसके बाद ये स्केल की मदद से सीधा निशान लगा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद ये नेक की गोलाई कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा मार्कर लग चुका है। अब हम एक कट यहाँ लगा के इसका नेक भी कट कर देंगे, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी बैक कट गई। अब आप ध्यान से देखना, मैं इसकी कटोरी बताऊंगा आपको किस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने जो कटोरी काटी थी, आपको ये कटोरी उठाना है। सबसे पहले आपको इसकी ये गोलाई नापना है कितनी आ रही है। तो ये हमारी नौ इंच की गोलाई आ रही है, ठीक है। तो हम इसका तिहाई हिस्से पे निशान लगाएंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से तीन इंच पर निशान लगाएंगे, ठीक है। यहाँ से हम तीन इंच पे निशान लगा देंगे। उसके बाद ये इसका सेंटर नाप लेंगे छः इंच का। तो हम तीन इंच का एक यहाँ पर निशान लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद ये सेंटर से आपको डेढ़ इंच का निशान लगाना है। यहाँ से आपको दो इंच का निशान लगाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद ये स्केल की मदद से इस तरीके से लेके ये देखिए फ्रेंड्स, ये निशान लगा दिया। अब इसको कट कर दीजिए यहाँ से। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी कटोरी काट लेंगे। उसके बाद आपको इस तरीके से कटोरी रखना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसी आपको कटोरी रखना है ये मार्जिन के लिए, ठीक है। ये देखिए, ये इसके बीच में ये ऐसे रखना है कटोरी। उसके बाद आपको ये एक इंच का निशान इस साइड से लगाना है, एक इंच का निशान इस साइड से लगाना है। उसके बाद आपको ये हमने डेढ़ इंच का निशान लगाया था तो यहाँ से तीन इंच नाप लेंगे, ठीक है। ये तीन इंच पर सेंटर का निशान लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको ये स्केल की मदद से ये इस तरीके से निशान लगाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद नेक पर आपको कुछ नहीं करना है, एज it is निशान लगाना है। ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ से मार्जिन के लिए देना है तकरीबन तीन सूत का, ठीक है। यहाँ से हम तीन सूत का मार्जिन they देंगे, ये इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ से ये सीधा निशान लगा देंगे, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको इस तरीके से हटा लेंगे। उसके बाद आपको डेढ़ इंच का एक निशान यहाँ लगाना है, डेढ़ इंच का एक निशान यहाँ लगाना है। उसके बाद ये इस तरीके से, ये देखिए फ्रेंड्स, ठीक है। अब हम इसको कट कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी कटोरी का निशान लग चुका है। अब हम इसको ये कट कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब आपको एक कट यहाँ लगाना है, एक कट यहाँ लगाना है, उसके बाद एक कट यहाँ लगाना है, एक यहाँ लगाना है, एक सेंटर में लगाना है, ठीक है। तो आप, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप अस्तर वाला ब्लाउज़ काटेंगे तो इसको बीच में से कट कर देना, ठीक है। अभी ज़रूरत नहीं है कट करने की, आपको ये यहाँ से इस तरीके से डॉट्स डालना है। ये मैंने कट लगाया, ये इस तरीके से, इस कट से ऐसे डॉट्स डालना है। उसके बाद आपको ये यहाँ से डॉट डालना है, ठीक है। ये ऐसे इस तरीके से लेके ये ऐसे डॉट डालना है, फिर ये आपकी कटोरी ऐसे आ जाएगी, ठीक है। इसी को डबल कटोरी कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब मैं आपको स्लीव्स बताऊंगा, इसकी स्लीव्स किस तरीके से कटेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी स्लीव्स की लेंथ है साढ़े चार इंच की, तो हम यहाँ से पाँच इंच पर निशान लगा देंगे, हाफ इंच मार्जिन का चला जाएगा। उसके बाद आपको ढाई इंच डाउन करना है। अगर आपकी चार साढ़े चार इंच की स्लीव्स है तो आप इसको ऊपर से शोल्डर पे से ढाई इंच डाउन करेंगे, और अगर आठ इंच या नौ इंच की है तो आप तीन साढ़े तीन इंच भी डाउन कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको ढाई इंच लूँगा, इसमें डेढ़ इंच का मार्जिन दे देंगे। तो ये फ्रंट उठा के इस तरीके से इसको, इसकी गोलाई नाप लीजिए कितनी आ रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसकी आठ इंच की गोलाई आ रही है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हाफ इंच बढ़ती काटेंगे। स्लीव्स का आर्मोल हमेशा साइज़ के अकॉर्डिंग हाफ इंच बढ़ती ही काटिए आप, आपको परेशानी ना होगी फिर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ठीक है, इसकी स्लीव्स की मोरी है साढ़े तेरह इंच की, तो हम यहाँ से पौने सात इंच पर निशान लगा देंगे। उसके बाद आपको इस तरीके से इसकी गोलाई करना है, ये देखिए, ठीक है। अब हम इसको कट कर देते हैं। इसमें भी आपको डेढ़ इंच का मार्जिन देना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी स्लीव्स कट चुकी है। अब हम यहाँ पर एक कट लगा देंगे, एक कट सेंटर में लगा देंगे, एक कट ये मार्जिन पे लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद ये इस तरीके से स्लीव्स खोल के अब आप इसको हल्का सा तकरीबन हाफ इंच इसका फ्रंट का आर्मोल आपको खारना है। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्लीव्स भी इसकी कट गई, हमारा कट चुका है। अगर आपको कुछ भी डाउट हो, कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई सीख के साथ, किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।